नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक बहुत ही बढ़िया, क्योंकि अगर आप देखिए अगर आप घर लेना चाहते हैं तो आपके पास अगर पैसे हैं तो आप घर लेंगे या शेयर लेंगे, मतलब जो कंपनी के शेयर हैं वो लेंगे। देखिए आप घर लेंगे या शेयर लेंगे, देखिए मैं भी इस चीज़ से कंफ्यूजन था, लेकिन मैंने एक बहुत ही बढ़िया डिसीजन लेके, देखिए डिसीजन कैसे लिया वो चीज़ आप देखिए, मैं घर लूँ या वेदांता के शेयर लूँ, क्योंकि घर से भी जो मेरे को पैसे आएंगे वो भी अच्छे खासे आएंगे और जो कंपनी का मैं शेयर लूँगा उससे भी अच्छे खासे आएंगे। ठीक है, मान लीजिए मैं घर लेता हूँ, उसको अगर मैं रेंट पे कर देता हूँ तो देखिए मान लीजिए मैंने तेरह लाख का घर लिया और उसको मैं रेंट पे कर देता हूँ तो लगभग चार साढ़े चार हज़ार मेरे को आएंगे। लेकिन इन दोनों के कैलकुलेशन के हिसाब से मैंने ये सीखा कि मुझे घर लेना बेस्ट है या कंपनी का शेयर लेना बेस्ट है, जो कि वेदांता एक ऐसी कंपनी है जो कि बहुत ही अच्छा डिविडेंड देती है। तो मैं सोचा कि देखिए पैसे लॉस भी नहीं होंगे और बेस्ट मुझे डिविडेंड की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी, भी रहेगी और अच्छा मेरे पास शेयर भी रहेगा, ठीक है ना। फिर भी मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा था कि सबसे बढ़िया चीज़ कौन सी है, क्योंकि अगर डिविडेंड मेरे अकाउंट में हमेशा आता है तो उसको मैं कैसे करके कैलकुलेशन करके ऐसा करूं कि मेरे को बहुत ही ज़्यादा रिटर्न मिले। क्योंकि अगर मैं घर लेता हूं तो उससे ज़्यादा मैं मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, अगर मैं स्टॉक लेता हूं तो उसका जो डिविडेंड आता है उससे मैं मल्टीप्लाई कर सकता हूं। और उसी को मैं बहुत ही बढ़िया से रिसर्च किया और उसके ऊपर मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करना चाहता हूँ। और यहाँ पे आप देखिए मैं बहुत ही मतलब मेहनत किया इसके ऊपर कि मुझे क्या लेना चाहिए, मतलब डिसीजन मेरा किस साइड जाना चाहिए। तो देखिए सबसे मैंने कैलकुलेशन किया कि अगर मैं तेरह लाख का घर लेता हूँ तो चार हज़ार रुपये अगर पर मंथ जो हमारा भाड़ा आएगा, रेंट आएगा, उसको अगर मैं कैलकुलेशन करूँ तो चार हज़ार के अगर मैं हिसाब से कैलकुलेशन करता हूँ तो लगभग तीन सौ छब्बीस, तीन सौ पच्चीस मंथ में मेरा ये कंप्लीट होगा। और तीन सौ, फिर मैंने क्या किया कि जो तीन सौ पच्चीस महीने हो रहे थे उसको मैंने बारह से डिवाइड कर दिया, तो मेरे को लगभग सत्ताईस साल लग गए बस खाली जो मैंने तेरह लाख रुपए लगाया था वो मेरे को मिलने के लिए। तो अभी मैंने क्या किया कि मैंने किया कि ठीक है भाई, अगर मैं तेरह लाख का, अगर मैं वेदांता का तीन सौ रुपये के भाव से अगर मैं शेयर लेता हूँ तो पहले बार तो मेरे को चार हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये का शेयर मिलेगा और तीन सौ तैंतीस शेयर मिलेगा, चार हज़ार तीन सौ तैंतीस। और वहाँ से इस स्टॉक में मैं यहाँ पे बीस रुपये का डिविडेंड जो आएगा, ये मैं नॉर्मली बीस रुपये पकड़ रहा हूँ क्योंकि आपको पता होगा कि 2022 में इसने लगभग 83 रुपये के आसपास इसने डिविडेंड दिया है। चलिए वो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। मैं मानता हूँ कि बीस रुपये का अगर मेरे को डिविडेंड मिलता है तो लगभग चार हज़ार तीन सौ तैंतीस के हिसाब से मेरे पास जो डिविडेंड आएगा वो डिविडेंड आएगा लगभग मेरे पास छियासी हज़ार छः सौ सड़सठ रुपये का। फिर मैं उसी छियासी हज़ार छः सौ सड़सठ रुपये को फिर से मैं तीन सौ रुपये के आ, पर मैं बाइंग करूँगा तो मेरे को मिलेगा दो टू एट्टी नाइन शेयर। फिर उसके बाद मैं उसी साल में फिर मेरा जो टोटल शेयर हो जाएगा वो छियालीस चार हज़ार छः सौ बाईस शेयर हो जाएंगे। और फिर मेरे को बीस रुपये का डिविडेंड मिल रहा है तो लगभग बानवे हज़ार चार सौ चौवालीस रुपये मेरे को यहाँ पे मिल रहे हैं। फिर मैं तीन सौ के हिसाब से शेयर बाइंग करूँगा तो मेरे को लगभग जो डिविडेंड मेरे को आएंगे उसका मैं फिर से शेयर बाइंग करूँगा, तीन सौ आठ शेयर मेरे को मिल रहे हैं। ऐसे करके मेरे पास देखिए यहाँ पे कैलकुलेशन जो हो मेरे को यहाँ तक लगभग लास्ट में, मतलब जो साल का लास्ट, मतलब तीन बार अगर ये डिविडेंड देता है तो यहाँ पे देखिए चार हज़ार नौ सौ तीस शेयर मेरे पास हो जाएंगे और उसके ऊपर मेरे को अट्ठानवे हज़ार का डिविडेंड मिलेगा। फिर उसके बाद उससे मैं ख़रीदूँगा तो देखिए जब मैं दूसरा साल मेरा जब स्टार्ट होगा तो पाँच हज़ार दो सौ उनसठ का यहाँ पे मेरे पास शेयर हो जाएगा। फिर उसके ऊपर जो डिविडेंड मिलेगा वो लगभग एक लाख प्लस जाएगा। फिर मैं तीन सौ रुपये के हिसाब से बाइंग करूँगा तो तीन सौ इक्यावन रुपये के हिसाब से मेरे को मिलेगा शेयर। तो ऐसे ऐसे मैं कैलकुलेशन करूँगा तो आप देख लीजिए जो मैंने कैलकुलेशन किया हुआ है। तीसरे साल में मेरा हो जाएगा छः हज़ार तीन सौ तिरासी, बीस रुपये के हिसाब से लगभग एक लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये मिलेंगे और तीन सौ रुपये के हिसाब से चार सौ छब्बीस शेयर मैं ख़रीदूँगा। तो इसके हिसाब से लास्ट में मेरे को जो ईयर जो लास्ट होगा तीसरा, वहाँ पे सात हज़ार दो सौ बासठ शेयर हो जाएंगे। उसके ऊपर मेरे को लगभग एक लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास मिलेगा। और यहाँ पे देखिए जब चौथा साल स्टार्ट होगा तो उस समय मेरे पास शेयर हो जाएंगे सात हज़ार सात सौ छियालीस और उसके ऊपर जो डिविडेंड मिलेगा बीस रुपये का वो लगभग डेढ़ लाख से प्लस हो जाएगा।
और वहाँ पे मैं अगर तीन सौ रुपये के हिसाब से बाइंग करूँगा तो पाँच सौ सोलह क्वांटिटी मेरे पास यहाँ पे आ, मिलेगी। और इस साल के अंत में लगभग अट्ठासी आठ हज़ार आठ सौ तेरह शेयर हो जाएंगे मेरे पास। और देखिए जब पाँचवें साल में मैं स्टार्ट करूँगा तो लगभग चौरा नौ हज़ार चार सौ एक शेयर हो जाएंगे और बीस रुपये के हिसाब से एक लाख अट्ठासी हज़ार के आसपास मेरे को शेयर मिलेंगे। और यहाँ पे जब ये लास्ट हो जाएगा, मतलब ये पाँचवा साल जब ख़त्म होने जैसा रहेगा तो दस हज़ार से प्लस मेरे पास हो जाएंगे शेयर्स। अब अगर मैं उसको अगर डिविडेंड करता हूँ तो दो लाख के ऊपर मेरा डिविडेंड जाता है। अगर मैं छठे साल में जब मैं आता हूँ तो छठे साल में लगभग यहाँ पे ग्यारह हज़ार चार सौ नौ शेयर हो जाएंगे, नौ शेयर के आसपास, और उस समय मेरे को दो लाख से प्लस डिविडेंड मिलेगा। और यहाँ पे अगर मैं देखूँ लास्ट में मेरे को जो छठे ईयर का जो लास्ट है तो बारह हज़ार नौ सौ इक्यासी शेयर हो जाएंगे, उस पर लगभग मेरे को ढाई लाख से ऊपर का डिविडेंड मिलेगा। अब सातवां साल जब स्टार्ट होगा तो लगभग उस समय मेरे पास तेरह हज़ार आठ सौ छियासी शेयर पड़े रहेंगे और उसके ऊपर लगभग मेरे को बीस रुपये का अगर डिविडेंड मिलेगा तो दो लाख छिहत्तर हज़ार के ऊपर मेरे को ये डिविडेंड मिलेगा। और उस साल के अंत में लगभग पंद्रह हज़ार सात सौ चौवन शेयर मेरे पास हो जाएंगे और उसके ऊपर लगभग तीन लाख से प्लस का मेरे को डिविडेंड यहाँ पे मिलेगा। और अगर मैं यहाँ पे अगर बात करूँ तो देखिए जो आठवां साल है उस समय मेरे पास सोलह हज़ार आठ सौ चार शेयर हो जाएंगे और तीन लाख से प्लस का डिविडेंड मिलेगा। और उसी साल में आठवें साल में आठवें साल के अंत में लगभग एक उन्नीस हज़ार एक सौ बीस शेयर हो जाएंगे और उस समय मेरे को लगभग साढ़े तीन लाख से प्लस का डिविडेंड मिलेगा। और जब मैं नौवें साल में जाऊंगा तो वहाँ पे मेरे को लगभग बीस हज़ार तीन सौ चौरानवे शेयर हो जाएंगे और उस समय चार लाख के प्लस डिविडेंड मिलेगा। और उसी साल के अंत में तेईस हज़ार दो सौ चार शेयर हो जाएंगे मेरे पास और चार लाख चौंसठ हज़ार से प्लस मेरे को यहाँ पे डिविडेंड मिलेगा। अब दसवें साल में अगर हम जब जाते हैं तो दसवें साल का जो हमारा स्टार्टिंग शेयर होगा वो लगभग चौबीस हज़ार सात सौ इक्यावन शेयर और बीस रुपये के हिसाब से लगभग पाँच चार लाख पंचानवे हज़ार के आसपास यहाँ पे मेरे को खाली डिविडेंड मिलेंगे। और जब दसवें साल का जब लास्ट होगा तो दो हज़ार आठ सौ सॉरी अट्ठाईस हज़ार एक सौ इकसठ शेयर हो जाएंगे मेरे पास और साढ़े पाँच लाख से प्लस का मेरे को यहाँ पे डिविडेंड मिलेगा। अब उसका अगर मैं शेयर ख़रीदूँगा तीन सौ रुपये के हिसाब से तो अट्ठारह सौ सतहत्तर शेयर मिलेंगे। जब मैं ग्यारह साल हो जाएंगे तो यहाँ पे देखिए तीस हज़ार से प्लस मेरे पास शेयर हो जाएंगे और उस समय मेरे को छः छः लाख रुपए लगभग डिविडेंड मिलेगा, छः लाख से प्लस का डिविडेंड मिलेगा। देखिए जब अगर हम वहाँ पे टोटल कैलकुलेशन करते हैं ग्यारह साल के जब लास्ट में, तो लगभग मेरे पास छत्तीस छत्तीस हज़ार चार सौ छप्पन शेयर हो जाएंगे। अगर मैं उस शेयर को टोटल कैलकुलेशन करता हूँ तीन सौ के हिसाब से तो लगभग मेरे पास एक करोड़ तिरानवे हज़ार अड़सठ अड़सठ सौ चौबीस शेयर मेरे पास हो जाएंगे। ये देखिए अभी जो रिसेंट इसने दिया था 2022 में डिविडेंड vedanta ने, वो इसकी लिस्ट है। तो देखिए ऐसा नहीं है कि डिविडेंड हमेशा इतना हायर दे सकता है, ये बहुत ही हाई है। अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो लगभग बयालीस से तिरालीस रुपये के करीब ये जाता है, सॉरी लगभग यहाँ पे बयासी रुपये का ये डिविडेंड दे चुका है अभी तक। तो आपका डिसीजन है, डिसीजन अभी आपके हाथ में है कि आपको कहाँ पे सही इन्वेस्टमेंट करना है, जहाँ पे हमारा पैसा कई मल्टीपल गुना हो, ठीक है ना, आप समझ रहे हैं ना। तो ऐसे जगह हम इन्वेस्ट करें जहाँ हमारा पैसा कई गुना हो, हम ऐसे जगह ना इन्वेस्ट करें।